C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर एक सौ अट्ठावन, Sabaq 21 नज्म रीछ का बच्चा, नज्म निगार नज़ीर अकबर आबादी। कल राह में जाते जो मिला रीछ का बच्चा, ले आए वहीं हम भी उठा रीछ का बच्चा। सौ नेमतें खा खा के पला रीछ का बच्चा, जिस वक्त बढ़ा रीछ हुआ रीछ का बच्चा। जब हम भी चले साथ चला रीछ का बच्चा। कहता था कोई हमसे मियाँ आओ कलंदर, वो क्या हुए अगले जो तुम्हारे थे वो बंदर। हम उनसे ये कहते थे ये पेशा है कलंदर, हाँ छोड़ दिया बाबा उन्हें जंगले के अंदर। जिस दिन से खुदा ने ये दिया रीछ का बच्चा। मुद्दत में अब इस बच्चे को हमने है सिधाया, लड़ने के सिवा नाच भी इसको है सिखाया। ये कह के जो ढपली के तईं गत पे बजाया, उस ढब से उसे चौक के जमघट में नचाया। जो सबकी निगाहों में खुबा रीछ का बच्चा। सफ़ा नंबर एक सौ उनसठ। जब हमने उठा हाथ कड़ों को जो हिलाया, खम ठोक पहलवां की तरह सामने आया। लपटा तो ये कुश्ती का हुनर आन दिखाया, जो छोटे बड़े जितने थे उन सबको रिझाया। हम भी न थके और न थका रीछ का बच्चा। जिस दिन से नज़ीर अपने तो दिलशाद यही हैं, जाते हैं जिधर को उधर इरशाद यही हैं। सब कहते हैं वो साहिब ईजाद यही हैं, क्या देखते हो तुम खड़े उस्ताद यही हैं। कल चौक में था जिनका लड़ा रीछ का बच्चा, जब हम भी चले साथ चला रीछ का बच्चा। नज़ीर अकबर आबादी। सफ़ा नंबर 160। मश्क। लफ्ज़ और मानी।
नेमत,
अच्छी चीज़, मालो दौलत।
कलंदर,
आज़ाद और बेफिक्र आदमी।
पेशा,
हुनर, काम।
जंगला,
लकड़ी या लोहे की छड़ों का छोटा सा घर जिसमें जानवर रखे जाते हैं।
मुद्दत,
अरसा, वक्त।
सिधाना,
तरबियत देना, जानवरों को मानूस करना।
ढपली,
एक छोटा सा बाजा जिस पर झिल्ली मढ़ी होती है।
के तई, गत,
को। तर्ज, सुर, गाने या राग के बोल।
ढब,
ढंग, तौर तरीका।
निगाहों में खुबा,
अच्छा लगा।
खम ठोक,
कुश्ती से पहले पहलवान का बाजू और रान पर हाथ मारना।
रिझाया,
खुश किया, दिल में घर किया।
दिलशाद, ईजाद।
खुश। वजूद में लाना, खोज। सफ़ा नंबर एक सौ इकसठ। गौर कीजिए।
नज़ीर अकबराबादी को अवामी शायर कहा जाता है। उन्होंने हिंदुस्तानी मौसम, फल, फूल, जानवर, मकामात, रस्म रिवाज और त्योहारों पर बहुत अच्छी नज़में लिखी हैं। रीछ का बच्चा उनकी मशहूर नज़्म है, जिसमें उन्होंने इंसान और जानवर के बीच दोस्ती के रिश्ते को दिलचस्प अंदाज में बयान किया है।
सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, नज्म के पहले बंद में शायर ने क्या बात कही है?
दो, रीछ के बच्चे को सबकी निगाहों में खुबने के लिए क्या-क्या जतन किए गए।
तीन, बंदर और रीछ को सधा कर क्या काम लिया जाता है?
दिए हुए लफ्जों से मिसरे पूरे कीजिए।
एक, सौ खाली जगह, खा खा के पला रीछ का बच्चा।
नेमतें या चीज़ें।
दो, वो क्या हुए अगले जो तुम्हारे थे वो खाली जगह।
हाथी या बंदर।
तीन, जो सबकी निगाहों में खाली जगह, रीछ का बच्चा।
खुबा या बसा।
चार, लपटा तो ये कुश्ती का खाली जगह आन दिखाया।
कला या हुनर।
पाँच, कल चौक में था जिनका खाली जगह रीछ का बच्चा।
डटा या लड़ा। सफ़ा नंबर एक सौ बासठ। इन लफ्ज़ों से जुमले बनाइए।
कलंदर, बंदर, नाच, कुश्ती, ईजाद।
अलिफ और बे के कॉलम में बेतरतीब मिसरे लिखे हुए हैं, उनको सही तरतीब में लिखकर शेर मुकम्मल कीजिए।
कॉलम अलिफ, सब कहते हैं वो साहिबे ईजाद यही हैं।
कॉलम बे, लड़ने के सिवा नाच भी उसको है सिखाया।
अलिफ, हम उनसे ये कहते थे ये पेशा है कलंदर।
बे, खमठोक पहलवां की तरह सामने आया।
अलिफ, जब हमने उठा हाथ कड़ों को जो हिलाया।
इस ढब से उसे चौक के जमघट में नचाया।
अलिफ, ये कह के जो ढपली के तई गत पे बजाया।
हाँ छोड़ दिया बाबा उन्हें जंगले के अंदर।
अलिफ, मुद्दत में अब इस बच्चे को हमने है सिधाया।
क्या देखते हो तुम खड़े, उस्ताद यही हैं। सफ़ा नंबर एक सौ तिरसठ। दुरुस्त इमला वाले लफ्ज़ को छांटिए।
नून, ऐन, मीम, तोए, नेमत।
वाओ, काफ, ते, वक्त।
काफ, लाम, नून, दाल, रे, कलंदर।
पे, बड़ी ये, सीन, छोटी है, पैसा।
मीम, दाल, ते, तशदीद, मुद्दत।
काफ दो चश्मे है, मीम, खम।
दाल, लाम, शीन, अलीफ, दाल, दिलशाद।
काफ, शीन, ते, छोटी ये, कुश्ती।
अलीफ, रे, शीन, अलीफ, दाल, इरशाद।
यहाँ कुछ तस्वीरें दी गई हैं, जिनमें एक रीछ, एक बंदर, एक पिंजरा और दो पहलवान लड़ते हुए दिखाए गए हैं। इन दी हुई तस्वीरों पर दो दो जुमले लिखिए। सफ़ा नंबर एक सौ चौंसठ। खुशखत लिखिए।
रीछ, कलंदर, मुद्दत, जमघट, ठोक।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग, हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.